आज हम क्या करने जा रहे हैं आज हम Sola X के इंवर्टर के बारे में कुछ समझेंगे कुछ उसकी इंस्टालिशन गाइड के बारे में बताएंगे और थोड़ा सा इसके मॉडल्स के बारे में बताएंगे Sola X पाकिस्तान में इसके इंवर्टर का जो 6 किलो वार्ट का लॉंच किया है फ्रोनस ने ठीक है क्योंकि फ्रोनस इसको इंपोर्ट कर रहा है बैसिकली Sola X एक फॉर्ण मतलब इंपोर्टेड ब्रैंड है और बहुत ही अच्छा और बहुत ही मझावा ब्रैंड है आप यह कह सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में इंवर्टर को टकर दिने वाला जो प्रैंड है वो Sola X प्रैंड ही है हम चलते हैं आगे तो यह देखें फ्रैंड्स सबसे पहले हम इसके इंट्रोड़क्शन के बारे में देखें कि इंट्रोड़क्शन में क्या क्या है माँंट की किसना करना है और कुमिशनिंग की तरीक के सरी करनी है इस एकसवन हाईबरेड ल्वी इसकी इसकी स्ट्रॉक्चर के बारे में देखेंगे इसका स्ट्रॉक्चर कैसा है थोड़ाइस डेफाइन कर दूँग आपको साथ से पहले जो आपको चीज़ें चाहिए वो system diagram को थोड़ा सा समझना पढ़ेगा आपको कि exactly में system diagram है क्या ठीक है system diagram basically देखें आप इसकी तो आपके पख आपको inverter चाहिए होगा होगा जिसमें PV modules लेगा इसमें PV1 और PV2 लाइक दो strings आप राम से बना सकते हैं ठीक है बैटरी की requirement होती है बाकी सब कुछ नार्मल उसी तरह ग्रेड और उसी तरह से लोड की definition यह आपने इसको यह मैंने अर्फटर डिजाइन डाइग्राम दे दिया आप इसको समझ लें basically जो लोड है वो इसको EPS लोड से बोलेंगे ठीक है और जनरेटर भी आप इसका connect कर सकते हैं हम थोड़ा सावर आके चलते हैं तो हम देखेंगे कि अब इसकी जो हमारे तूल्स कौन कौन से हाई रहे टूल्स है और यह वाली पैकिंग लिस्ट अधिए देखेंगी पैकिंग लिस्ट के अदर आपके पास क्या क्या चीज़ आरहे हैं आपके पास पैकिंग बिस्ट में आपके अपके पास नॉर्मल जो आपका inverter हो होगा इसकी बैकिट्स होगी और इसके अंदर आपके पास यह स्क्रूज होंगे जो कि जिसे बोल्ट कहते हैं नट भी होंगे और बोल्ट भी कहेंगे दो दो पेर होंगे लिए आपके पास चार कॉनेक्टर होंगे दो पेर कॉनेक्टर होंगे जिसे MC4 बोलते हैं क्रेक्टिविटी के लिए यूज होते है positive और negative के लिए जो pin connectors के अंदर लगती है वो भी होंगी और battery को connection करने के लिए जो हमारे पास thimbles जी से बोलते हैं battery के वो भी मुझूद होंगे आप इसको terminal भी कह सकते हैं terminal को connect करके दो होंगे वो ठीक है और हमारे पास दो ही land ports होंगी जो connectivity के लिए use हो सकते हैं उसके बाद आप इसकी और अगे अगे चाहें तो हमारे पास हमें जो main requirements होंगी वो उसके अंदर वो जो चीज शामिल है वो भी mention होगी मज़े की बात यह है कि इसके अंदर आपके पास इन packing list में इन चीजों के इलावा आपके पास और जो चीजी है वो बैटरी को temperature को देखने के लिए से BMS की connectivity को देखने के लिए एक sensor आता है एक sensor आता है वो भी साथ आता है एक CT आती है जो कि नारमली लोड को EPS के लोड को देख रही होती है डिटेक्ट कर रही होती है उसके अदर एक Wi-Fi की डोंगल भी आती है चाहर सक्रियोज होते हैं और आपके पास मेटर मुझूद होता है जो कि जिसे कहते है कि मेयरमेंट्स करता है आपके flow of control की वह भी आपकी on payment होता है ठीक है और आज जो फोडिफाइफ के कुछ टर्मिनल्स होते हैं चाहर रही है इसकी official लिस्ट है जो कि originally पैकिंग होती है पाकिस्तान में इस तरह की चीज़े नहीं पाकिस्तान में चे की लिवाट आती है रे पकी जिए चीजह में और इसकी चीजह को नुकाल लिए जाता है ठीक हम फर्दर आगे देखते हैं कि साथ आगे क्या-क्या हम कर सकते हैं क्या-क्यां क्या चीज चीज़ें हो सकती है बहुत ही इस फिeln placing का दीक है मॉंकिश those who कर सक आपको टेंप्रेचर इसके नहीं होते है और शावर पूफ पी होता है लेकिन इसको आप बिल्कुल ही बादरों में बारिश के सामें लगा दें लेकिन इसको फिर भी हमें माउंटिंग करने के लिए शेयर्ड होता है और यह माइनस 25 डिग्री से लेकिन प्लस 60 डिग्री तक का काम करता है मतलब उसमें वर्किंग अच्छी करता है आप यह देखें कि हमारे पास नॉर्मली जहां भी यह इंस्टॉल होते हैं वहाँ पे जो टेंप्रेचर की डिग्री है वो 60 डिग्री से इंक्रीज हो जाती है ठ इसका बहुत जादा ख्याल रखने आप लोग ने ठीक है आगे हम इसको चलते हैं कि इसके अंदर आगे और क्या कि हमारे पास चीज़ें मुझूद है अब थोड़ा सा यह देखें कि अगर आप दो किसम की इंवर्टर या दो चीज़ें तो आपने इसके अंदर गैप रख कोई इसको मतलब इसके लिए कोई ज़्यदा एजुकेशन की दूरत नहीं है हर कोई इसको समझ सकता है ठीक है हम आगे चलते हैं कुछ रिक्वायर टूल्स हैं जिसमें हमारे पासी कटर्स मुझूद हैं आप इसको देख सकते हैं ठीक है आप दो मेरे चीज़ें वायरिंग दो बना सकते हैं जो बनाएंगे इनके दो पीवी को दो एक से भी से भी काम हो जाता है तो मैसिमम आप बनाए जो टोटर है वह 14 प्लेट तर की है यह 585 वाट की बाग करो ठीक है आप इसने प्रीवी किनेक्शन करने के लिए आपकी वायर की जो जो आप उपर से वायर को छ बनाने के लिए वह 7 mm तक होना चाहिए तब आप एक पर्फेक्टली के थूरू उसको पांच श्पी कर सकेंगे और उसको बना सकेंगे सब्सक्राइब आपकी पीवी वान और पीवी टू में इसको मांट कर दिया अब हम जो एहम चीज है वो यही है कि हमने क्रिटिकल रोड की दर डालना है और जो दूसरा ग्रिड है उसकी कहां पर क्रिक्टिविटी करनी है ग्रिटिकल रोड वहां पर डालेंगे और जो ग्रिड है और नॉर्मल रोड है उसके वहां पर क्रिक्ट करेंगे यह 10 mm की इसकी थिम्बल बनाने के लिए तर्मिनल बनाने के लिए बैटरी का टर्मिनल है तक के लिए तार को चीलेंगे जहने में देखिए केबल है हमारे पस बहुत इंपॉर्टन थे हैं वह आपके पस लाजमी अच्छी केबल होनी चाहिए केबल बहुत मैटर करती है और इनकी 24x7 रहती है यानि केबल इतनी इंपॉर्टन थे हैं चोब इस घंटे आपके सिस्टम में सबसे एहम जो काम कर रही होती है केबल को देख रही होती इनकमिंग आउट ग्रेड यह वो और आप देहन में रहें कि आप लाजमी अर्थिंग की सबसे पहले लगाएं उसके बाद आप अपनी बाकी की जो यूस करें जो ग्रेड से आ रही है अगर देखा जाए तो ठीक है प्रॉपरली इसके लिगी नहीं एक इतना कॉंपेक्ट इंवर्टर है कि हर किसम की आप को जो है इसकी प्रोटेक्शन देता है आप देखें आप आप देखें आप दो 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 लगाने अभी हम दो लगाएंगे तो आपने दोनों को सेम पैरलल में करके इसकी करनी है ठीक है इन इन मॉडल्स के रिक्मेंट करता है जो साथ अभी 3.0, 3.7, 4.0, 4.6, 5.0, 6.0 LVs ठीक है यह बिसिक्री रिक्मेंडेड है और यह बैटरी की कॉनेक्शन से देखें आप हमेशे बैटरी की वायर को भी बहुत इंपोर्टन है मैं सजेस्ट करता हूँ कि प्यूर कॉपर होनी चाहिए और एट लीस्ट 12 mm तक होनी चाहिए 10 mm या 12 mm तक होनी चाहिए ठीक है इसका भी टर्मिनल ऐसे हम बना लेंगे दे तक है और इसके बैटरी के प्रॉपर ली आप तो सब्सक्राइब देख सकते है कि इतनी ज़एदा प्रोटेक्शन होती है जो बैटरी का दीस्ट्रे ग्रंट बीछ में इतना बहुत होता है है इसके एमन के इंवर्टर के अन्दर आप यह देख सकते है कि वो यह DC current से होता है क्योंकि DC current ही इसको इसका सबब बनता है ठीक है अब हमने यह connectivity कर ली अब हमने CD लगानी है ठीक है CD जो है वो बहुत ही important है यह cable आपने इस की इस की बिन को किसी की से connect करना है इसके RJ45 के connector लगे होते हैं इसको properly common port में से आप गुजारेंगे और इसको आप इसी तरह गुजारेंगे और इसको आप connect कर देंगे अगर in between आपको कुछी समझ नहीं आ रही तो आप मेसेज कर सकते हैं आप मेरे सैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें इन्शायत आप में यह चोला एक से रिलेटेड बहुत सी चीची वीडियो बनाने जा रहा हूं और जो कि प्रॉपरली टेकनिकल वीडियो और टेकनिकल गायस के लिए बहुत ज्यादा informative लेंगे ठीक है RJ45 के connector को आप यह ज आप इसको अपने land cable के साथ connect कर सकते हैं और इसको आपने power cable के साथ लगाना है ठीक है यह power cable के साथ लगा देंगे तो यह आप जो आपका load जा रहा होगा ग्रेड में इसको monitor कर रही होगी अपने कर सकते हैं अब हमने एक communication port है हम यह भी लगाएंगे ठीक है यह बेसिकली आपकी com port होगी यह देखिया com उसके दर connectivity की होगी यह आपकी अर्थिंग की बाहर है इसको लाजमी आप o t के साथ connect करने के बाद इसकी अर्थिंग करें और बाहरे इसको लगाएं लाजमी यह क्योंकि इसके अंजर अर्थिंग मुजूद होती है इन्वर्टर के अंजर इसको बहुत ख्याल लखें के अर्थिंग केबल कहोना बहुत जरूरी है ताकि आपको जो इन्वर्टर है इसको आप आपकी डॉंगल के लिए USB पोर्ट है इसको अप्ग्रेडेशन के लिए यूज़ किया जाता है ठीक है आप इस डॉंगल को लगा अनके देखें फकेदत जाओं केम type घ्रिया में आप और ऀयुक्ज़ के लिएगे यहां से उलिदियाओं एक जो एवह हम एसके इसको इसको इंडिएलगे जो आता है फ्यल्स बैटरी इसक ज़ुँक्रेशन के बैटरी निधिकेटर लाइट होती है एक लिकशब पर बैटरी इंडिकेटर लाइट और अगर किसी किसम का एरर आये तो एरर इंडिकेटर लाइट होती है जो पर आपको आपके लेफ्ट साइड को बॉटम में नदर आ रही है कि अचे कि आप यह देखें कि इसके पर आप एर डाउन रोख की होती है और इसके जिसे वापस बैक भी कह सकती है और इंटर उसके नदर नंक लोने के लिए ठीकर टाइस्क्रीन है आप इंटर करें और नॉर्मली इसको सेटिंग करें इसका पासफ़ड नॉर्मली मैं आपको साथ साथ बताते रहेंगे स्वीटी की सैटिंग बहुत इंपॉर्टन है ठीक है अगर हमारे पास दो रगे में है तो हम इसको एक को मास्टर और एक को स्लेव बना लेंगे अगर देखिया यहां से हम लाज़मी इसकी सेटिंग के परसिडर्स को भी सेट करने हैंगे क्योंकि इसको पाकिस्टान सेट करना जोरी है क्योंकि इसकी सैटिंग के अदर आटोमाटिकली पाकिस्तान तो फ्रेंड्स यह था हमारा 16X की इस्टालिशन का प्रोसेस ठीक है आप इसकी एप्स को एप स्टोर से गूगल स्टोर से यह निके आप इसको आयोएस औरेट दोनों पर यूज़ कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छी अप्लिकेशन है ठीक है इसके अदर आपने क्या परनाता ह क्या है उसको करना होता है कि क्या किसे करना होता है और जो के वायफाय डॉंगल का प्रापर तरीक है वहां आपको दूसरी ब्यूटिय में शेयर करूंगा इन्शालाँ ताला कि हमने की सबसे आपको यह सबसे ऐहम और सबसे अच्छा इंवर्टर है पाकिस्ता की तारीख में इस प्राइस के अंदर इस टाइप का इंवर्टर अभी तक कोई नहीं है और फुरोनस नहीं हमेशे की तरह सबसे अच्छा इंवर्टर और सबसे सस्ता इंवर्टर लांच किया ठीक है नाजरین आप इसको जो जो नया इनिवर्टर लगाने चाहरे हैं अन्वियस को मैं इस गेर्गन एनर्जी की तो आपु को मिरीक्मेंट करूंगा के आप लोग سॉला एक्स का।da के इंवर्टर यिज्ट करें। इसमें अभी तख पाकिस्तान में 6 किल वार्ट का Management Quilt आप मेरे से जोड़े रहें मेरे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और आगे शेयर करें आप लोगों का तावन आप लोगों की होसला बजाए के साथ इंशाला तरह और वीडियो भी बनेंगी और और शॉट्स भी बनेंगी छोटे चोटे टोटके आपके होंगे आप उनकी क्वेशन होंगे उनकी आंसर हम करेंगे थैंक यू वेरी मैच आव नाइस टे अस्सालाम अलेकम